सो, आज मैं आपके लिए ऐसा चिकन गार्लिक लाई हूँ जो आपको खाने में इतना tasty लगेगा और ये बहुत ही ईजिली बन जाएगा। तो चलिए स्टार्ट करते हैं बनाना। तो यहाँ मैंने बोनलेस चिकन लिया था, उसके अंदर ऐड कर दूँगी मैं दही और फिर इसके अंदर ऐड कर दूँगी मैं अदरक लहसुन का पेस्ट और थोड़ा सा काली मिर्च का पाउडर, थोड़ा सा नमक और थोड़ा सा ओरिगेनो और फिर इसके अंदर ऐड कर दूँगी मैं थोड़ा सा चिल्ली फ्लेक्स और हम इसे अच्छी तरीके से चला लेंगे और मैं इसे फ्रिज में रख दूँगी पंद्रह मिनट तक। इस अच्छी तरीके से ये अब्जॉर्ब हो जाएगा चिकन में। और फिर मैं यहाँ पे ली हूँ मैदे का आटा और फिर थोड़ा सा नमक और फिर थोड़ा सा काली मिर्च पाउडर और फिर इसे अच्छी तरीके से चला लूँगी और फिर इसके अंदर थोड़ा सा ऐड कर दूँगी मैं कॉर्नफ्लोर आटा। जी हाँ, क्रिस्पी के लिए। तो फिर हम इसके अंदर चिकन ऐड कर देंगे और फिर ये हमें टू स्टेप करना है। फिर मैं इसे अच्छी तरीके से मसाले में डिप करूँगी और फिर आटे में मैं वापस लगाऊँगी। इस तरह हमारा चिकन बहुत ही क्रंची बनेगा। तो ये हमें टू स्टेप करना है अच्छी तरीके से और इसे हाई फ्लेम पे ही हमें फ्राई करना है ताकि अच्छी तरीके से क्रंची हो जाए। तो देखिए हमारे चिकन ऑलरेडी हो चुके हैं अच्छी तरीके से। अब हम यहाँ पे लेंगे मेयोनीज़। जी हाँ, इधर मेयोनीज़ लेंगे हम एक बॉल में और इसके अंदर मैं ऐड कर दूँगी गार्लिक मेयोनीज़। जी हाँ, अगर आपके पास गार्लिक मेयोनीज़ नहीं है तो आप इसके अंदर लहसुन कट करके भी ऐड कर सकते हैं। और फिर काली मिर्च का पाउडर और फिर रेड चिली फ्लेक, थोड़ी सी चीज़ और थोड़ा सा बटर यानी मस्का। और हम इसके अंदर थोड़ा सा नमक ऐड करेंगे क्योंकि चीज़ में भी नमक होता है और मस्के में भी नमक होता है। और थोड़ा सा पिज़्ज़ा हब्स ऐड करेंगे और फिर इसे अच्छी तरीके से चला लेंगे। तो अब इसके अंदर हमने जो चिकन फ्राई किया था वो उसके अंदर ऐड कर देंगे और इसे अच्छी तरीके से मिक्स कर लेंगे ताकि चिकन में अच्छी तरीके से वो लग जाए। और थोड़ा सा मैं ले लूँगी धनिया गार्निश के तौर पर और फिर इसे मैं मिक्स कर लूँगी अच्छी तरीके से। अब हमें इसे प्लेट पे सर्व करना है, एक एक करके हम रखेंगे। सो रेडी हो गया है चिकन गार्लिक और ये बहुत ही tasty लगता है। तो रमज़ान में स्पेशल आप ज़रूर ट्राई करना और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करो, शेयर करो और कमेंट करना बिल्कुल ना भूलिए और ये रेसिपी ज़रूर ट्राई करें। बाय, अल्लाह हाफिज़।